देखो बेटा ये भी सवाल बहुत अच्छा है मेरी तबियत खराव इसलिए तोड़ी से आवाज भर रहा रही है उतना तो आपको अपको अपको हो गया होगा हमारी आपकी वेवलेंथ मिल चुकी है आप हमारी बात को समझ रहे होंगे कह रहें सेटलाइट इस्अरविटिंग जैस्ट अबब दा सर्फिस ऑप साफ प्लेच बवाट अच्छी बात है यह हमने के दिया अर्थ है और यह हमारा प्लेच है जीकर अर्येमएरस निर्प डिर क्या है और टाइम पीृट टीलिया है उनिवर्सल तो होगा अगर आपने का कि सार हम मान लेते हैं कि जो रेडियस है उस प्लेनेट के मास और उस सेटिलाइट के बीच के दूरी वो आ रहे हैं तो ऐसे सूर्थ हाल में कहने लगे थ्री पाइ पांच जीडी किसके क्यूलेंट होगा तो आपने का सब टाइम पीडियर दिया है तो सबसे पहले टाइम पीडियर निकालने कोशिश करते हैं टाइम पीडियर क्या होगा डिस्टेंस किता चला है टू पाई आर और एक सर्कूलर मोशन कर रहा है तो क्या हो जाएगा Mb² आर एक सैंटिफीडल फोर्स भी लगेगा तो इधार जो गविटेशनल फोर्स लग रहा है उसी को सैंटिफीडल फोर्स मनेज कर रहा है तभी दो इक्वेलन अपोजिट होते हैं इसी यह बैलेंस चलता है तो गविडियर इसको कर रहा है विलास्टी वाली की वज़े से आपको सेंटी फिगल फोर्स पस इतना समझ गया तो काम बन गया समझदार तो आप बहुत हैं पहले समाल उडा लीजे इसको उडा लीजे अब भी स्कॉाइर है तो वी इकल टू अंडर रूट जी एम अपान आर रख दीजे भाई समझदार तू पाई आर और विलास्टी हो गई अंडर रूट जी एम अपान आर काम बनने रहा है क्योंकि आपको जी और डी चाहिए देंस्टी चाहिए नहीं मास्क गाइब करना है तो सबसे पहले आप फोली स्कॉाइर केर के कुछ तो अपने जी एम अपान आर अंडर वूट खतम हो गया यह उपर चला गया बेटा टू पाइ फोर पाइ स्कॉाइर आर उपर जाके क्यों बना बेटा अपान जी एम डेंस्टी आपको दी गई है मास्क आपको निकालना है तो मास परावर वालियूम इंटु डेंस्टी वालियूम कितना हो जाएगा इस फैरिकल सेप का होता है चार वटे तीन पाइ आर और density D हो गई अब देखे यह यह कड़ गया बिटा इस से यह कड़ गया 4 से 4 कड़ गया 3 उपर चला गया तो उपर बचा 3 और पाई आ गया और नीचे बचा G into D यही आप चाहते थे आप जाना चाहरे है 3 पाई G into D किसके बराबर है साफ साफ दिखराए T स्कॉार के है कोई सेकेंड इस दा बेस्ट आप्स